और दोस्तों कैसे आप लोग चलिए फाइब की मदस्य सुभाश चंद जी का तस्वीर बनाते हैं पहले फाइब बना लेते हैं उपर से वह एक लकीर खीचेंगे फिर इधर से खीचते हैं फिर इधर से लकीर खीचेंगे और बीच में गोला कर देते हैं इसे इसे वर देते हैं ऐसे गोला और और यह हो गया सुभाश चंद जी का कान इसको यहां से खीचेंगे बीच में इसा करेंगे फिर यह बाल हो गया अब इसको अच्छे से कलर कर लेते हैं देखिए कितना अच्छा आसान है बनाना बहुत आसान है अच्छे से इसको कलर कर लेते हैं कि कलर करने के बाद आगे देखते हैं क्या क्या करना है इसके बाद गश्चस्मे का गोला हो गया चस्मा हो गया जो चस्मा पहेंते थे और यह आख हो गया इसको बनाना बहुत आसान है और यह चस्मे का प्रेव हो गया फिर अब यह नाख हो गया इसको ऐसे खीच के इधर से लाएं इसके बाद चस्मे का अब दूसरा पार्ट हो गया यह दूसरा पार्ट बनाते हैं और यह आंक हो गया साइड में कि साइड में आख हो गया इसको अच्छे से कलर कर लेते हैं फिर यह एक लखी रहाँ से खीच के अरे शुबास्चंद जी का माँ में होट हो गया होट बनाते हैं बेखिए कैसे बनाना बहुत आसान है इसका गाल हो गया बोसका को यहां से खिचके रेडियो हो गया बस यह हो गया उनका कपड़े का कलर क्वालर यह बटन हो गया इसको यहां से खिचके यहां खिच देते हैं और यह बटन हो गया सवाश्चन जी का बोस का यह रेडियो के तैयार है रेडियो कर और यह बिच में गोला कर लेते हैं सवाश्चन बोस जी का यह टोपी का टोपी ह और यह टोपी बनाना बहुत आसान है इसको ठीक से अच्छे से कलर कर लेते हैं दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना और दोस्तों में जबूर सेयर करना